गुड मॉर्निंग बच्चों। हमने पिछले वीडियो में फोर्स के बारे में पढ़ा था, थोड़ा सा पढ़ा था, है ना, आ, कि फोर्स है क्या, है ना। तो अब हम आ, आगे चल रहे हैं। फोर्स के बारे में हमने पढ़ा था आ, कि फोर्स क्या है, पुश और पुल विच चेंजेस और tries to change the shape, size, direction और स्पीड ऑफ एनी ऑब्जेक्ट। उसकी यूनिट के बारे में भी हमने पढ़ा था। अब हम बात करने वाले हैं कि फोर्स अप्लाई कब होती है। कब होती है? जबकि दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में इंटरेक्शन होता है। मीन्स अगर मैं इस पेन पे फोर्स लगाऊंगी तो मेरा हाथ और इसमें इंटरेक्शन होगा तभी फोर्स लगेगी, है ना। या ये पेन इस कॉपी पर फोर्स लगा रहा है और कॉपी पेन पर फोर्स लगा रही है तभी तो स्टेबल है, है ना। तो ये दोनों एक दूसरे से इंटरेक्शन करे हुए हैं जब ही फोर्स अप्लाई हो रही होती है। अगर मुझे इस नोटबुक को स्लाइड कराना है तो मैं क्या करूँगी, इस पर फोर्स लगाऊंगी, है ना। क्या मैं दूर खड़ी रहूँ और मैं चाहूँ कि इस पर मूवमेंट हो जाए तो अपने आप नहीं होने वाला, मुझे इंटरेक्शन करना पड़ेगा, है ना। तो जो भी ऑब्जेक्ट्स पर फोर्स हम लगा रहे हैं या कोई भी दो ऑब्जेक्ट जिस पर कि हमें फोर्स देखना है, कुछ मूवमेंट देखना है या कुछ पोजीशन चेंज देखना है, शेप साइज चेंज हमें करना है, तो उस पर हमें इंटरेक्शन यानी कि उस पर हम कुछ जो है पुश या पुल करेंगे तब ये हो सकता है ना। तो वो जो चीज़ है वो क्या है, यानी कि कि हम दो ऑब्जेक्ट्स में फोर्स अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो दोनों ऑब्जेक्ट्स के बीच में कुछ ना कुछ तरीके से इंटरेक्शन ज़रूर होना चाहिए, चाहे पुलिंग का या पुशिंग का, है ना। मैंने एग्जांपल दिया हुआ है जैसे कि a man, a car is pushed by a man, हाँ, sliding a book etcetera. So force are forces are due to interaction between two objects. अब फोर्सेस क्या है? Forces applied on an object is the in the same direction at to one another. अगर एक ही डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई हो रही है, जैसे कि अगर आप किसी चीज़ को खींच रहे हो, है ना, या कहें हम आ, किसी ऑब्जेक्ट को, आ, जैसे कार है, कार को तीन लोग फोर्स लगा रहे हैं, है ना, तो वो जो फोर्स लगा रहे हैं तो तीनों की फोर्स एडअप हो जाएगी उस केस में, है ना। जैसे मैंने एक ऑब्जेक्ट बनाया हुआ है, एक ऑब्जेक्ट पर हम आ, दो फोर्सेस लग रही हैं, तो दोनों फोर्सेस इस पर लग रही हैं, सेम डायरेक्शन में लग रही हैं, तो जो नेट फोर्स होगी, नेट फोर्स का मतलब क्या है, टोटल फोर्स, हम्म, तो जो टोटल फोर्स होगी वो क्या हो जाएगी, ऐड हो जाएगी, ठीक है। मीन्स नेट फोर्स जो आ जाएगी वो F one plus F two.
हम्म आ, और ये जो मैंने एरो लगाया हुआ है ये वेक्टर क्वांटिटी की वजह से मैंने लगाया हुआ है, ठीक है। हमारा बुक में मे बी फोर्स नहीं, हाँ ऐसे सिंबल नहीं दिया हुआ, एफ यूज़ कर लेना आप, लेकिन ये जो है वेक्टर क्वांटिटी के लिए हम शो करते हैं ना। तो अगर हमारी फोर्सेस सेम डायरेक्शन में लग रही हैं तो क्या होगा, एडअप हो जाती हैं फोर्सेस। और अगर फोर्सेस डिफरेंट डायरेक्शन में लग रही होती हैं तो जो नेट फोर्स होती है वो क्या होता है, इनका डिफरेंस आता है। अब डिफरेंस के लिए हम कैसे निकालेंगे डिफरेंस, कि आपका अगर एफ वन डिफरेंस कैसे निकालते हैं, बड़े में से छोटे को माइनस करके, है ना। अब लेकिन अब यहाँ पे मुझे डायरेक्शन दिखानी थी, क्योंकि मैंने बताया फोर्स क्या है वेक्टर क्वांटिटी, तो मुझे तो डायरेक्शन भी तो शो करनी पड़ेगी। तो इसके लिए अगर एफ की डायरेक्शन हमने पॉजिटिव मानी है, एफ वन की डायरेक्शन मैंने पॉजिटिव मान लिया, तो मुझे एफ टू की ऑपोजिट डायरेक्शन दिखाने के लिए हमें साइन चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो उसको हम माइनस का दिखाएँगे, ठीक है ना। ये आपको करना है ऐसे आगे, आप आगे भी पढ़ोगे इस चीज़ को। तो अगर आपको एक की डायरेक्शन आप, आप अगर एफ टू की पॉजिटिव मानेंगे तो इसकी नेगेटिव मानना पड़ेगा, ठीक है। तो जब भी दो या दो से ज़्यादा फोर्सेस डिफरेंट डायरेक्शन में अगर लग रही हैं तो उनका डिफरेंस सेम डायरेक्शन वालों को ऐड कर देते हैं और अपोजिट डायरेक्शन को हम उसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे। या क्या होगा, उनका नेट जो है किस तरीके से निकालेंगे, इन तरीके से। जैसे कि अगर सेम डायरेक्शन में लग रही हैं तो उनको ऐड कर दिया, नेट फोर्स वो हो गई, और जो ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रही होंगी उनका नेट फोर्स निकाल लिया, then हम रिजल्टेंट निकाल लेंगे, है ना। तो अगर दो फोर्सेस की बात की जाए तो दो फोर्सेस का डिफरेंस हो जाएगा उनका नेट फोर्स, ठीक है ना। तो अगर दो फोर्सेस लग रही हैं और सेम डायरेक्शन में लग रही हैं तो नेट फोर्स सम हो जाता है उसका, ऑपोजिट डायरेक्शन में लग रही हैं तो डिफरेंस, ठीक है। अब अगर बहुत सारी फोर्सेस एक ही ऑब्जेक्ट पर लग रही होती हैं, ठीक है, अगर एक ही ऑब्जेक्ट पर बहुत सारी फोर्सेस लग रही हैं और उस ऑब्जेक्ट में मोशन नहीं दिख रहा, अब जैसे मैं कॉपी रखी हुई है और इसको मैं अब एयर भी इस पर फोर्स लगा रही होगी और मीस टेबल फोर्स लगा रही है, है ना, और ये भी टेबल पर फोर्स लगा रही है। अब अगर मैं इस पर हल्का सा फोर्स लगाऊं और इसमें मोशन नहीं हो रहा, it mean ये सारी फोर्सेस नेट फोर्स जो निकाल के आ रहा है वो ज़ीरो हो रहा है, है ना। तो ऐसे ही मैंने एक फिगर बनाया हुआ है, इस फोर्स, इस पर कई फोर्सेस लग रही हैं, सेवन फोर्सेस लग रही हैं, लेकिन अगर इसमें मोशन नहीं हो रहा, it means कि इनका जो नेट फोर्स आएगा वो क्या आएगा, ज़ीरो के बराबर, रिजल्टेंट क्या आएगा, ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, सेम डायरेक्शन की फोर्सेस को ऐड कर लिया, ऑपोजिट डायरेक्शन की फोर्सेस को नेगेटिव डायरेक्शन लेते हुए ऐड कर लेंगे, है ना। क्या करना है हमें, माइनस करते हैं ना, ठीक है, अपोजिट डायरेक्शन है तो हम डिफरेंस दिखाना है, लेकिन डिफरेंस के लिए मैंने क्या दिखाया कि हम उस फोर्स को क्या करेंगे, उसकी डायरेक्शन लेके चलेंगे, ऑपोजिट डायरेक्शन है तो नेगेटिव साइन ले लिया, ठीक है? और सबको फिर ऐड करेंगे तो हमारे पास नेट फोर्स आ जाएगी। और नेट फोर्स कितनी आएगी? ज़ीरो, ठीक है? इस केस में हमने बताया कि सारा अगर कैंसिल कर रही हैं एक दूसरे को फोर्सेस तो नेट फोर्स ज़ीरो आ जाएगी। और ऐसे टाइप की फोर्स को हम कहते हैं balanced force. There are two type of forces, balanced and unbalanced force. Here we are not discussing these type of forces. Uh, there are two forces, contact and non-contact forces, but uh, ये दो टाइप की फोर्सेस आप नाइन्थ में पढ़ने वाले हैं, है ना। लेकिन आ, अब है क्या ये बैलेंस फोर्स, जिसमें कि आपका सारी फोर्सेस क्या हो रही हो मिलकर नेट जो रिजल्ट निकले फोर्स का वो अगर ज़ीरो निकल रहा है तो क्या होगा कि आपका फोर्सेस को हम कहेंगे कि कैसा फोर्स है, वो बैलेंस्ड फोर्स है वहाँ पे। और अगर नेट फोर्स ज़ीरो नहीं आ रहा, मीन्स कुछ ना कुछ डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, मीन्स पोजीशन चेंज हो रही है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा कि आपका कैसा फोर्स माना जाता है, अनबैलेंस्ड फोर्स, ठीक है। बैलेंस्ड फोर्स जिसमें कि एफ ज़ीरो होता है, एफ नेट ज़ीरो, मीन्स सारी फोर्सेस एक दूसरे को कैंसिल आउट कर दें, और एफ नेट अगर ज़ीरो नहीं है यानी कि सारी फोर्सेस एक दूसरे को कैंसिल आउट नहीं कर रही, it means unbalanced force. Like here, इसमें ये दोनों फोर्सेस एक ही डायरेक्शन में लग रही है और इधर कोई फोर्स नहीं लग रही, तो ये अनबैलेंस्ड फोर्स है, यानी कि मोशन दिखेगा। अब इसमें यहाँ पे मोशन है नहीं है वो किस पर डिपेंड करेगा, इन फोर्सेस पर। अगर एफ वन फोर्स ज़्यादा है तो मोशन किस तरफ हो जाएगा, इस तरफ, ठीक है, एफ वन की डायरेक्शन में। अगर एफ टू ज़्यादा है तो एफ टू की डायरेक्शन में हो जाएगा, इस डायरेक्शन में, ठीक है। और अगर दोनों फोर्सेस इक्वल होंगी तो कोई मोशन हमें देखने को नहीं मिलेगा, तब उस कंडीशन में यहाँ पे नेट फोर्स हो जाएगी ज़ीरो और कहेंगे हम बैलेंस्ड फोर्स है यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे अनबैलेंस्ड हो गया, यहाँ पे उस कंडीशन में when F one is equals to F two हो जाएगा, तब हमारा जो फोर्स होगी वो अन सॉरी बैलेंस्ड फोर्स होगी, ठीक है। तो ये दो टाइप की फोर्सेस होती हैं, अनबैलेंस्ड एंड बैलेंस्ड फोर्सेस, ठीक है। आपको अब जो है यहाँ तक समझ नहीं आया हो तो मुझे ज़रूर पूछ लीजिएगा, ठीक है। एक बार मैं आपको शो कर देती हूँ मैंने क्या बताया, ठीक है। चलिए अब हम वीडियो ख़त्म करते हैं और कोई भी क्वेरी हो आप क्लास में पूछ सकते हैं।